हेलो, कैसे हैं आप लोग? हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, आप लोग की पढ़ाई भी अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो चलिए बच्चे, हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, जो कि हम लोगों ने 6.3 का एक्सरसाइज जो थी उसमें हम लोग 3 क्वेश्चन तक हल कर चुके थे। ठीक है, आज है अगले क्वेश्चन की बारी। आज देखते हैं कितने क्वेश्चन हो पाते हैं। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है आपका स्क्रीन पे दिख रहा होगा चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन आप लोग को दिख रहा होगा। ठीक है, चौथे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। देखिएगा क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है कि आकृति में क्यू आर बटा, देखिएगा दिया है क्यू आर बटा क्यू एस बराबर क्यू टी बटा पी आर, क्यू आर बटा क्यू एस, क्यू टी बटा क्यू पी, पी आर दिया है, पी आर दिया, ये ऐसे दिया। देखिए फिर से देखिए, क्यू आर बटा क्यू आर बटा क्यू एस और क्यू टी बटा यानी क्यू टी बटा पी आर, पी आर दिया है। ठीक है, और दिया है क्या कि कोण एक बराबर कोण दो, ये जो कोण एक है और यह है जो कोण दो, ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है, ये दोनों आपस में बराबर है। देखना कह, कह रहा क्या कि दर्शाइए कि त्रिभुज P Q S, P Q S यानी यहां से ये वाला त्रिभुज और त्रिभुज T Q R, T Q R यानी टी क्यू आर यानी पूरा वाला, ये समरूप दिखाने के लिए कह रहा है कि यह समरूप है, दिखाना है कि आपको यह समरूप है या नहीं। चलिएगा, लिखना है कि आपको, देखिए दिया है क्या, क्यू आर बटा क्यू एस बराबर क्यू टी बटा पी आर, इसको समीकरण नंबर एक मान, मान सकते हैं, यहाँ पे दे दीजिएगा नाम, दिया है, क्या नाम देंगे बच्चे, दिया है। और क्या दिया है, कोण एक बराबर कोण दो, ये भी क्या किया है, दिया है। ठीक है, दिया है। अब समझिएगा, आप लोग को पता होगा कि जब एक त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर हों, जब एक त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर हों या दो कोण बराबर हों, पहले समझिएगा दो भुजाएं बराबर हो तो उसके आमने सामने के कोण भी बराबर होते हैं। क्या आपको पता है, जब दो भुजा बराबर होंगे तो उसके आमने सामने कोण बराबर होंगे, ठीक उसी का विलोम होता है। क्या, जब दो कोण बराबर हो तो उसके आमने सामने की भुजाएं भी बराबर होती है। देखिएगा ये जो कोण है, कोण एक और कोण दो, ये दोनों आपस में बराबर है। जो कोण एक है बच्चे, ये किस त्रिभुज में है, ये इस वाले त्रिभुज में, देखिएगा ये यहां से यहां तक, देखिए तो लिखेंगे। अब कोण एक के सामने वाली भुजा कौन सी है, पी आर है। क्या है, पी आर।
और यहाँ कोण दो के सामने वाली भुजा कौन सी है, इस इसी वाले त्रिभुज में देखिए, यानी यहाँ से यह P है, यह Q है, यह R है, ठीक है। यह कोण बराबर तो पी आर बराबर हो गया। अब देखिए यह कोणवा बराबर है तो इसके सामने वाली भुजा क्या है, पी क्यू है, तो पी क्यू बराबर हो जाएगा इसकी, यानी पी आर बराबर पी क्यू, पी आर बराबर कितना हो गया, पी क्यू हो गया। चलिए इतना क्लियर है आप लोग समझिएगा। फिर अब समझना है क्या आप लोग को कि यहाँ पे इसको समीकरण तीन बना लीजिए, बना सकते हैं, दो ही बना लीजिए, दो ही, दो बना लीजिए, दो, ठीक है, समीकरण दो बना लीजिए। अच्छा जो दिया है इसको लिख लीजिए थोड़ा, यहाँ पे क्यू आर बटा क्यू एस बराबर क्यू टी बटा पी आर। हम लोग क्या करें कि पी आर के स्थान पे क्यू टी रख सकते हैं कि नहीं, सॉरी पी आर के स्थान पे क्या रख सकते हैं, पी क्यू रख सकते हैं। देखिए पी आर बराबर पी क्यू है, तो हम लोग लिखेंगे क्या कि पी आर का मान रखने पर, पी आर का मान रखने पर, तो यहाँ पे क्यू आर बटा क्यू एस बराबर यहाँ पे क्यू टी बटा क्या आ गया, क्यू टी बटा पी क्यू। यहाँ पे पी आर के स्थान पे हम लोग क्या रखेंगे, पी क्यू रखेंगे। क्या रखेंगे बच्चे, पी क्यू रखेंगे, ठीक है। पी आर के स्थान पे हम लोग रखेंगे पी क्यू, ठीक है। क्लियर है आप लोग? चलिए अगर ये क्लियर है तो आप लोग को एक बात बता दें हम, देखिएगा हम लोग को कौन सा त्रिभुज सिद्ध करना है, कह रहा है क्या त्रिभुज पी क्यू एस, तो लिखेंगे आप लोग यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू एस तथा त्रिभुज कौन सा, टी क्यू आर में, त्रिभुज टी क्यू आर में आपने देखिए क्यू आर बटा Q S, P Q S में, पी क्यू एस में ये वाली भुजा में देखिए ये वाला जो त्रिभुज है पी क्यू एस, ये वाला पी क्यू एस में और पी क्यू आर में देखिएगा T Q R, T Q R, देखिए यहाँ पे क्यू आर, तो क्यू आर यहाँ पे है क्यू आर बटा क्यू एस बटा क्यू एस ये वाली भुजा देखिए अनुपात में है कि नहीं, बराबर क्यू टी बटा पी क्यू, क्यू टी बटा क्यू टी बटा पी क्यू, पी क्यू ये भुजा क्या है, समानुपाती है। तो इसमें एक एंगल मिला होगा आपको, त्रिभुज इस वाले में देखिएगा, इस वाले में एक बड़ा वाले त्रिभुज में देखिएगा, यानी इस वाले त्रिभुज में, और एक छोटे वाले त्रिभुज में पी क्यू एस, क्या बोला है, P Q S, P Q S इस वाले में, इस वाले में देखिएगा ए यहां से इस वाले में, तो कोण एक आपका क्या है, उभयनिष्ठ हो जाता है। कोण एक क्या हो जा रहा है, उभयनिष्ठ। तो लिखेंगे यहाँ पर यहाँ पे ये चीज लिख लीजिए, क्यू आर बटा क्यू एस बराबर क्यू टी बटा पी क्यू, क्यू टी बटा पी क्यू। और कोण कौन सा बराबर है बच्चे, कोण कौन सा बराबर है, यही कोण एक बराबर कोण एक, कोण एक बराबर कोण एक। अब बताइए, दो भुजाएं समानुपाती और एक कोण बराबर, दो भुजाएं समानुपाती और एक कोण बराबर, तो वो त्रिभुज समरूप होगा कि नहीं होगा? समरूप होगा, अवश्य होगा समरूप। वो भी कौन से नियम से? sas के नियम से। कौन से नियम से बच्चे? sas के नियम से। तो हम लोग लिखेंगे क्या, त्रिभुज पी क्यू एस समरूप है त्रिभुज टी क्यू आर। ठीक है, टी क्यू आर किसके नियम से हुआ है? sas के नियम से, एस के sas के नियम से सिद्ध हो गया। ठीक है, तो इस प्रकार से हम लोग इसको सिद्ध कर पाएंगे। तो यहाँ पे जब दो भुजाएं बराबर हों तो उसके आमने सामने के दो कोण बराबर होते हैं। अगर दो कोण बराबर हो किसी त्रिभुज में तो उसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है। तो इसके माध्यम से हम लोगों ने इसमें मान रखा और यह हमने सिद्ध भी कर दिया। I hope कि आप लोग को बखूबी समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आ रहा है तो एक लाइक तो बनता है बच्चे। ठीक है, जल्दी से आगे बढ़िए, जल्दी से नोट करिए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, चलिए अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या है। करा कि त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी आर और क्यू आर पर क्रमशः बिंदु एस और टी इस प्रकार स्थित है कि कोण पी बराबर कोण आर टी एस है। दर्शाइए कि त्रिभुज आर पी क्यू समरूप है त्रिभुज आर टी एस है। ठीक है, ये आपको दर्शाना है, जल्दी से इसको करिए। चलिए देखिएगा, हम लोग बनाते हैं क्या, त्रिभुज पी क्यू आर पहले बना लेते हैं। ठीक है, त्रिभुज पी क्यू आर ये बन गया, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लिया जाए। ठीक है, ये है, इसको नाम दे देते हैं हम लोग पी क्यू, यहाँ पे पी क्यू आर ऐसे भी दे सकते हैं नाम। अब बोला क्या, त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी आर, पी आर पे यहां पर एक ठो है और क्यू आर, क्यू आर यहां पर बिंदु एस और टी है, यहां पर एस है, यहां पे क्या है, टी है। अगर इसको मिला दे बच्चे, देखिए इसको मिला दिया गया, पर इस प्रकार स्थित है कि कोण पी, जो कोण पी है यदि ये वाला, कोण P बराबर कोण R T S, R T S, यानी जो बीच वाला कोण है ये वाला, ये वाला कोण और P के कोण के बराबर है। बात को समझिएगा, आर टी एस ये कोण P के क्या है, बराबर है। अब देखिएगा इसको लिखते कैसे, सिद्ध करना है क्या, त्रिभुज आर पी क्यू समरूप है त्रिभुज आर टी एस से। देखिएगा काफी इजी है, समझिएगा। लिखना है क्या, दिया है, पहले सिद्ध करना लिखो कि सिद्ध क्या करना है, ठीक है। लिखना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, त्रिभुज आर पी क्यू समरूप है त्रिभुज आर टी एस से, यही सिद्ध करना है। अब देखिए तो दिया क्या है, इसको लिखना है दिया है, दिया है क्या, कोण P बराबर कोण आर टी एस, ये दो कोण बराबर है। देखिए काफी इजी है यह, कतई मतलब कि क्या ही बताएं कितना इजी है, समझिएगा। देखिए लिखते हैं क्या, त्रिभुज पी क्यू आर तथा त्रिभुज R T S, R T S में देखिएगा। अच्छा एक बात बताइए मुझे, यह कोण तो बराबर है, दिया है कोण P बराबर कोण आर टी एस, ये तो दिया है, लिख देंगे कोष्टक में दिया है, ये तो लिख देंगे आप लोग, ठीक है। अच्छा देखिएगा इसमें एक उभयनिष्ठ कोण होगा, इसलिए देखिएगा बड़े वाले त्रिभुज में पी क्यू आर में ये वाला कोण और आर टी एस में, आर टी एस में यही वाला कोण, दोनों में क्या है, उभयनिष्ठ है। चलिए लिख भी देते हैं हम लोग, यानी कोण पी आर क्यू बराबर कोण S R T, S R T, यानी ये वाला कोण क्या है, बड़े वाले त्रिभुज में देखिए इस वाले त्रिभुज का ये वाला, यहां से बनाएंगे हम लोग ये वाला कोण, और छोटे त्रिभुज का ये वाला कोण क्या है, बराबर है। देखिएगा यहाँ पे ये वाला कोण बड़का वाला का, यहाँ छोटके वाले का क्या है, बराबर है, ठीक है, समझिएगा। चलिए ये वाला कोण क्या है, बराबर है, उभयनिष्ठ है, तो कोष्टक में लिखेंगे उभयनिष्ठ। क्या लिखेंगे, उभयनिष्ठ। उभयनिष्ठ का मतलब क्या होता है बच्चे, कि जो दोनों में दिखाई दे, उभयनिष्ठ कोण, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, अगर कोई त्रिभुज है, अगर कोई त्रिभुज है, इसके दो कोण आपको पता चल गया, दो कोण पता चल गया, इस त्रिभुज में भी दो कोण पता चल गया, यह कोण इस कोण के बराबर है, यह कोण इस कोण के बराबर है, ठीक है, यह कोण इस कोण के बराबर है, यह कोण इस कोण के बराबर है, तो जो तीसरा कोण होगा बच्चे ये भी तो आपस में बराबर हो जाएगा। अच्छा कैसे होगा बराबर, इसको समझिएगा, क्योंकि अगर यह सत्तर है, ये भी सत्तर है, अगर ये तीस है तो ये भी तीस है, तो बताइए त्रिभुज के तीनों कोणों का कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। तो एक सौ अस्सी अंश में आ, से सौ अंश घटा देंगे तो अस्सी अंश बचेगा। ऐसे एकदम सेम यहाँ पर भी एक सौ अस्सी अंश में से सौ अंश घटा देंगे कितना बचेगा, अस्सी अंश बचेगा। बताइए बच्चे कि ये भी अस्सी अंश, ये भी अस्सी अंश, दोनों बराबर हुआ कि नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ, हो गया। तो कहेंगे सर कि यह वाला कोण जो बचेगा, यह वाला कोण और यह वाला कोण आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो यह वाला कोण बच्चे, यह वाला कोण और यह वाला कोण भी क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। वैसे अगर देखा जाए, अगर दो कोण भी बराबर हो गए तो भी आप समरूप लिख सकते हो। अगर दो कोण भी बराबर हो गए तो वह समरूप हो सकता है। कैसे हो सकता है बच्चे, क्योंकि वहां पे दो कोण बराबर है तो तीसरा कोण अपने आप बराबर हो सकते हैं, या आप ए ए का नियम भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो जब दो कोण बराबर हो तो तीसरा कोण भी अपने आप बराबर हो जाएगा। तो कौन सा कोण बराबर हुआ बच्चे, कोण आर एस टी, कोण आर एस टी बराबर होगा कौन सा कोण, पी क्यू आर, कोण पी क्यू आर, क्योंकि ये भी निकला है क्या, त्रिभुज के नियम से निकला है, ठीक है, ये भी बराबर होगा। अच्छा एक बात बताइए मुझे कि स्थिति क्या करना है। अच्छा बताइए, यहाँ पे आपको एंगल एंगल एंगल, किसी त्रिभुज में हमने आपको पहली 6.3 की पहली, पहली प्रमेय मैंने बताया था क्या, कि जब किसी त्रिभुज में, दोनों त्रिभुज में तीनों कोण आपस में क्या हो, बराबर हो, इस त्रिभुज का भी और इस त्रिभुज का भी, तीनों कोण आपस में बराबर हो तो वह त्रिभुज क्या होगा, समरूप होगा। वह त्रिभुज क्या होगा, समरूप होगा। तो ये भी त्रिभुज क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। तो लिख देंगे क्या, त्रिभुज आर पी क्यू समरूप है त्रिभुज आर टी एस के। किसके नियम से, ए ए ए से। जो क्राइटेरिया आपकी है ए ए ए, उसके नियम से आप सिद्ध कर सकते हैं क्या, आर पी क्यू समरूप है आर टी एस। ये लिख देंगे इति सिद्धम, इति सिद्धम, ये सिद्ध हुआ। जल्दी से इसको नोट करिए, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
चलिए बच्चे अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। हम आशा करते हैं कि आप लोग को बखूबी समझ में आ रहा होगा, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। दिया है क्या, दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी ई, ए यहाँ पर बी ई यानी ये वाला त्रिभुज, देखिएगा ये वाला त्रिभुज, और लिखेंगे क्या दिया है, दिया है त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम के चिन्ह है त्रिभुज ए सी डी। ए सी डी क्या है, देखिए ए सी डी कहाँ है, ए सी, ए सी डी, ए सी डी कैसे हो गया, ये डी ही है, यहाँ पे डी है, यहाँ पे डी है, यहाँ पर ई है, समझिएगा, यहाँ पे D A C D, A C D ये वाला, यहाँ से इसको हम लोग लेंगे ये वाला, ये क्या है, समरूप है बच्चे, ये दोनों क्या है, समरूप है, सॉरी सर्वांगसम है, समरूप नहीं सर्वांगसम है, क्या ही बोल देता हूं मैं। अब सिद्ध करना है क्या, त्रिभुज ए डी ई लिखना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है क्या, त्रिभुज ए डी ई समरूप त्रिभुज ए बी सी, ये सिद्ध करना है। चलिए अब हम लोग सिद्ध करते हैं काफी इजी तरीके से, समझिएगा स्टेप बाय स्टेप। करना क्या है बच्चे आपको, देखिएगा दिया है क्या, त्रिभुज ए बी ई समरूप सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी। अगर ये बच्चे सर्वांगसम है तो ये वाली भुजा ए बी बराबर ए सी, दोनों बराबर होंगी। जो ए बी है ये वाली भुजा और ये वाली भुजा क्या हो जाएगी, आपस में बराबर हो जाएगी, क्योंकि सर्वांगसम कहता है कि उसके हर एक पहलू आपके क्या होंगे, बराबर होंगे। तीनों भुजाएं आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। मतलब कि इस त्रिभुज की तीनों भुजाएं उस त्रिभुज की तीनों भुजाएं क्रमशः आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी, संगत भुजाएं बराबर होती है, ठीक है। तो ए बी बराबर ए सी, ये बराबर हो गया। अब क्या बराबर होगा, बी ई बराबर सी डी, ठीक है। और क्या बराबर होगा, ए बी ए ई बराबर ए डी, ठीक। लेकिन बच्चे यहां पे आपको कैसे करना था समझिएगा, आपको सिद्ध क्या करना है, ए डी ई, तो आपको लिखना है ए बी बराबर ए सी। अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहूं ए बी बटा ए सी लिख सकता हूं कि नहीं, बराबर एक। बताओ मुझे, ए बी बटा ए सी लिख सकता हूं कि नहीं, बताओ ए बी बटा ए सी लिख सकता हूं कि नहीं, ए बी बटा ए सी लिख सकता हूं, ठीक है। अब यहां पर इसको लिखना है आपको क्या, यहाँ पे ये वाली भुजा लेना है, कौन सी भुजा, ये वाली भुजा। तो यहाँ पे समीकरण एक बना लीजिए आप, ए ई बटा ये वाली भुजा लेना है ए डी, बराबर करना है, क्योंकि आपको बराबर करना है, क्योंकि सर्वांगसम है ना, तो सर्वांगसम में पहले बराबर करवाइए, सर्वांगसम है तो बराबर होगा, यानी ए डी होगा कि नहीं। चलिए तो यहाँ पे इसको नीचे भेजिए तो क्या हो जाएगा, ए ई बटा ए डी, समीकरण नंबर दो। इतना समझ में आया कि नहीं, इतना समझ में आया कि नहीं, बताइए, इतना समझ में आया कि नहीं। अगर इतना आ गया तो आगे बढ़ा जाए, अगर इतना आ गया तो आगे बढ़ा जाए, बताइए, अगर इतना आ गया तो आगे बढ़ा जाए, बढ़ जाए आगे, चलिए बढ़ जाएगा, बढ़ा जाए आगे। अच्छा लिखते हैं समीकरण एक और समीकरण दो से, यहाँ पे एक बराबर है ना, इसके बराबर एक है, समीकरण एक और समीकरण दो से। अच्छा इसको यहाँ पे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, यहाँ पे इसको नीचे भेजिए, एडी बटा ए ई बराबर एक कर लीजिए, समीकरण दो, ए नीचे भेज दीजिए, ठीक है। अब समीकरण एक और समीकरण दो से लिखेंगे, समीकरण एक और समीकरण दो से, तो समीकरण एक क्या है, ए बी बटा ए सी बराबर यहाँ पे क्या होगा, ए डी बटा ए ई, ये होगा। अच्छा आपको सीधे क्या करना है थोड़ा देखिएगा, A B E sorry A D E, A D E कहाँ गया, ए डी है भैया आपका, ए डी ई, अर्थात ये वाला त्रिभुज सिद्ध करना है, ये वाला, समझिएगा। अरे भाई हाँ, ये वाला त्रिभुज सिद्ध करना है, ए ई ए डी, ये डी है, ये ई है, A D E, A D E और त्रिभुज बड़ा वाला जो है ए बी सी। तो आपको करना क्या चाहिए यहाँ पे, ए डी बटा डी बी ये होना चाहिए, ए डी बटा डी बी, ए डी बटा डी बी या ए डी बटा ए बी, ए डी छोटी भुजा फिर बड़की भुजा होनी चाहिए ऐसा। तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए ए बी बटा ए सी है, ए बी बटा क्या है ए सी। देखिए यहाँ पे ए डी बटा ए बी चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या है ए बी बटा ए सी है। तो हम लोग ए डी को नीचे भेज दे, क्या भेज सकते हैं नीचे बच्चे, तो भेज दीजिए ए बी बटा ये नीचे आ जाएगा यहाँ पे ए डी। बताइए इसको नीचे भेज सकते हैं ना, क्रॉस मल्टीप्लाई करा सकते हैं। ए सी को यहाँ भेज दीजिए, बराबर ए सी बटा ए ई। समझिएगा, ध्यानपूर्वक समझिएगा। एक बात बताइए कि ए डी बटा छोटा वाला त्रिभुज बड़ा वाला त्रिभुज, ए डी पहले छोटी भुजा फिर बड़ी भुजा, फिर इस तरह भी इसमें छोटी भुजा फिर उसके बाद बड़ी भुजा। तो छोटी भुजा तो यहाँ पे नहीं है, इसको उलट दीजिए इस मान को। इस मान को क्या करेंगे, उल्टेंगे, तो ए बी बटा ए डी बराबर ए ई बटा ए सी, ए ई बटा ए सी, ठीक है। ए ई बटा क्या हो जाएगा, ए सी हो जाएगा। अब बताइए ए ई बटा ए सी हो गया, अब इसमें एक उभयनिष्ठ कोण होगा, ये वाला, देखिए ये वाला। तो यहाँ पे लिख देंगे क्या, कोण ए बराबर कोण ए, कोण ए बराबर कोण ए, ये लिख देंगे क्या, उभयनिष्ठ कोण है, उभयनिष्ठ कोण, उभयनिष्ठ है। तो एक बात बताइए, जब दो भुजाएं समानुपाती हो, समझिएगा, जब दो भुजाएं समानुपाती हो और एक कोण बराबर हो तो वह त्रिभुज क्या होता है, समरूप होता है कि नहीं होता है। जब दो भुजाएं बराबर समानुपाती हो, जब दो भुजाएं समानुपाती हो और एक कोण बराबर हो तो वह समरूप होता है। कौन से क्राइटेरिया से, sas से, sas से। तो यहाँ पे लिख देंगे त्रिभुज ए डी ई समरूप है, समरूप है त्रिभुज ए सी डी इति सिद्धम। कौन से हुआ है, sas, तो इति सिद्धम लिख देना आपको, ठीक है, इति सिद्धम, इति सिद्धम, इति सिद्धम। इस प्रकार से इसको सिद्ध कर लेंगे। काफी इजी है बच्चे, बस आपको स्टेप बाय स्टेप समझना है कि कौन सी क्राइटेरिया कहाँ पे कैसे फॉलो करती है, इस चीज को आपको समझना है, ठीक है। या तो आप दो भुजाएं को समा समानुपाती कराइए और एक कोण बनाइए तो वो भी समरूप होगा। अगर सारे कोण को आप बराबर करवा देते तो वो भी समरूप होगा। अगर सारी भुजाओं को भी आप क्या करवा देते हैं, बराबर या समानुपाती करवा देते हैं तो भी क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका छठा क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। जल्दी से इसको नोट करिए, फिर अगले क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं।
हो गया होगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये वाला यहाँ पे दिया हुआ है, सिद्ध क्या क्या करना है थोड़ा देख लीजिएगा। दिया दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष लंब ए डी और सी ई परस्पर बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करते हैं। अगर ये लंब है बच्चे, अगर ये लंब है तो नब्बे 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 अंश का कोण बनेगा, फिक्स है। अगर ये लंब है तो नब्बे नब्बे अंश का कोण बनेगा, फिक्स है। कौन सा, कौन सा ए डी, ये भी नब्बे अंश का बनेगा और ये भी नब्बे अंश का बनेगा, ठीक है, क्लियर है, ठीक। परस्पर बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करते हैं, ये बिंदु पी है, ये बिंदु क्या है, पी है, प्रतिच्छेद करते हैं। तो सिद्ध करना है क्या, पहला वाला जो है यहाँ पे पहला वाला त्रिभुज ए ई पी समरूप है त्रिभुज सी डी पी के। तो लिखते हैं क्या, लिखेंगे यहाँ पे इसको थोड़ा सा इस प्रकार से लिखते हैं। लिखना है क्या कि आ, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज सी डी पी। अब समझिएगा यहाँ पर ये लंब है, ए ई ए बी पर लंब कौन है, ए बी पर लंब है कौन, C B, C E, C E और बी, बी सी पर लंब कौन है, बी सी पर लंब कौन है, देखिएगा बी सी पर लंब है ए डी, ए डी। तो जब लंब हो पड़ता है किसी भुजा पर तो वह कितने अंश का कोण बनाता है बच्चे, नब्बे अंश का कोण बनाता है। जब किसी भुजा पर अगर लंब पड़ता है तो वह कितने अंश का कोण बनाता है, नब्बे अंश का कोण बनाता है। तो ये नब्बे अंश का कोण बन गया, ठीक है। अच्छा ये जब नब्बे अंश को बन गया तो लिखेंगे हम लोग क्या, त्रिभुज, यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए ई पी तथा त्रिभुज जो जो सिद्ध करना उसी में हम लोग देखेंगे सी डी पी में। चलिए देखते हैं ए ई पी कहाँ है, देखिए ए ई पी और सी डी पी कहाँ है, सी डी पी। आप लोग को दिख रहा होगा सी डी पी। तो दोनों त्रिभुज में देखना है, तो दोनों त्रिभुज में एक बात बताइए, ये वाला कोण ए ई पी, बताइए कोण ए ई पी बराबर कोण कौन सा, सी डी पी, कोण सी डी पी बराबर कितना डिग्री बच्चे, नब्बे डिग्री। क्या इतना क्लियर है बताइए, ए भी नब्बे अंश, ए भी नब्बे अंश, नब्बे नब्बे अंश है, तो ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में बराबर हो जाए किसको, किस कोण से, नब्बे अंश से, नब्बे अंश से बराबर होगा। अब बताइए ये वाला कोण और ये वाला कोण, यानी देखिए कोण सी पी डी कोण सी पी डी बराबर कोण A P E, A P E, कोण ए पी ई क्या है बताइएगा, क्या है? शीर्षाभिमुख कोण है। आप लोग पढ़े होंगे शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है, शीर्षाभिमुख, शीर्षाभिमुख कोण। शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है बच्चे? जब दो रेखाएं आपस में प्रतिच्छेद करती हैं तो उसके आमने सामने के कोण क्या होते हैं? बराबर होते हैं, वह शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वह शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं। चलिएगा देखिए, थोड़ा समझिएगा। अब ये होगा, अब हमने क्या बताया क्या कि अगर किसी त्रिभुज में दो कोण बराबर हों तो भी क्या हो जाएगा, समरूप होगा, तीसरा कोण अपने आप बराबर हो जाएगा। तो हम लोग को लिखने की आवश्यकता नहीं है तीसरा कोण, तो हम लोग लिख देंगे क्या कि त्रिभुज जो सिद्ध करना है उसको लिखना है आपको, जो सिद्ध करना है त्रिभुज कौन सा, ए ई पी समरूप है त्रिभुज किससे, सी डी पी से, और कौन से, ए ए ए से। डबल ए से भी आपका नियम फॉलो कर जाएगा, डबल ए भी नियम होता है। अगर ट्रिपल ए लिखना चाहते हो ट्रिपल ए लिखिए, डबल ए लिखना चाहते हो तो डबल ए लिखिए, ठीक है। यह हो जाएगा आपका समरूप। बात समझ में आई कि नहीं? चलिए अब दूसरे वाले पे देखते हैं। ये तो सिद्ध हो गया, इति सिद्धम लिख देंगे, इति सिद्धम, इति सिद्धम, ठीक है, ये सिद्ध हो गया। अब दूसरा वाला देखते हैं, कौन सा बचा है क्या? अगर इसमें स्लाइड होगी तो ठीक है, नहीं तो हम लोग देखेंगे। चलिए स्लाइड नहीं है, ये वाला देखते हैं, दूसरा वाला ये देखिएगा, लिखना है क्या, लिखना है बी वाला, लिखते हैं बी। क्या सिद्ध करना है क्या, त्रिभुज ए बी डी समरूप त्रिभुज सी बी ई। समझिएगा, लिखना है क्या आपको, फिर पुनः वही चीज लिखना है, क्या फिर पुनः वही चीज लिखना है कि त्रिभुज ए बी डी तथा त्रिभुज सी बी ई में, इस दोनों त्रिभुज में देखना है, ठीक है। तो देखिएगा है कहाँ ये त्रिभुज, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। A B D, A B D कहाँ है देखिए, ए बी यहाँ पर और डी ये वाला देखिए। फिर उसके बाद क्या है, C B E, C B E कहाँ है बच्चे, सी बी ये वाला, ई ये वाला। तो इन दोनों में देखिए पुनः फिर नब्बे अंश का कोण मिलेगा आपको, कहां पर कि ये वाला कोण A B D, A B D में तो कोण ए डी बी, कोण लिखना है, कोण क्या, A B A D B, A D B है, A D B, A D B, ये वाला कोण बच्चे देखो, ये वाला कोण, ये नब्बे अंश है और यहाँ पर भी ये नब्बे अंश है। देखिएगा समझिएगा, यहां पर बोला है क्या, देखिए C B E, C B E ये वाला, और इस वाले में देखना है आपको कौन सा, आप लोग इससे ले लीजिए कौन सा, ए बी डी, ए ये वाला देखिएगा, ए बी डी ये वाला, दोनों त्रिभुज में देखिए ये भी नब्बे अंश, ए भी नब्बे अंश, तो ये नब्बे अंश हो जाएगा। तो लिखना है कैसे, तो C A D B, A D B नब्बे अंश है, उसके बाद कौन सा कोण नब्बे अंश है, C E B, C E B लिखेंगे बराबर सी ई बी बराबर कितना अंश, समकोण भी लिख सकते हैं, नब्बे अंश भी लिख सकते हैं। क्या इतना क्लियर है आप लोग? जब इतना क्लियर है तो उसमें आपको ये फिर एक पुनः कोण दिखा होगा, क्या देखिएगा समझिएगा कि यहाँ पर ए बी डी और सी ई बी में बी जो कोड़वा है, ये वाला कोड़वा बच्चे देखिएगा, ये वाला कोड़वा, ये वाला कोड़वा क्या है आपका, बराबर है, उभयनिष्ठ है, दोनों में आ रहा है। देखिए ए डी बी में भी आ रहा है, सी ई बी में भी आ रहा है, यही कोण। तो लिखेंगे क्या, कोण बी बराबर कोण बी, कोण बी बराबर कोण बी। फिर पुनः आपको मिल गया क्या, यह उभयनिष्ठ कोण लिखना है, उभयनिष्ठ कोण। फिर आपको एक चीज मिल गया क्या, देखिए दो कोण मिल गए, दो कोण मिल गए। जब दो कोण मिल जाते हैं तो त्रिभुज क्या हो जाता है, समरूप हो जाता है। तो लिख देना है क्या आपको, लिखना है कि समझिएगा, ओ my God कैसे हटेगा भाई यहाँ पे, चलिए यहाँ पे लिखना है क्या, कौन सा त्रिभुज सिद्ध करना था, त्रिभुज ए बी डी समरूप है त्रिभुज सी बी ई के, और भी कौन से नियम से, कौन से नियम से, ए ए ए क्राइटेरिया से, ए ए ए क्राइटेरिया से ए बी सिद्ध हुआ। इति सिद्धम, इति सिद्धम, ए सिद्ध कर दिए। ठीक है, इतना क्लियर है कि नहीं आप लोग बताइए, इतना क्लियर है ना? चलिए अब अगला वाला सिद्ध करते हैं, ये वाला, ये वाला सिद्ध करते हैं, समझिएगा। अब यहाँ पर हम लोग लिखते हैं, थोड़ा सा जगह का एक अभाव है लेकिन फिर भी देख लीजिएगा, यह इतना में हम लोग कर लेंगे। ठीक है, समझिएगा। सिद्ध क्या करना है अब अगला, हम लोग इस वाले पेन से लिखते हैं, सिद्ध करना है कौन सा, ए ई पी, सी नंबर है, त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज A D B, A D B, ये सिद्ध करना है। चलिए सिद्ध किया जाता है, समझिएगा।
समझिएगा बच्चे। अब त्रिभुज लिखना है क्या, त्रिभुज ए ई पी तथा त्रिभुज ए डी बी में, इन दोनों त्रिभुज में देखना। अब ये दोनों त्रिभुज है कहाँ, ये देखना है आपको। ए ई पी कहाँ है, ए ई पी, फिर पुनः यही आ गया। ए डी बी कहाँ है, ए ई पी, यहां से यहां तक देखिए, यहां से यहां तक ये वाला ए ई पी, और ए डी बी कहाँ है, ए डी बी, फिर ये वाला कोण। तो इसमें यही वाला कोण फिर कॉमन मिलेगा आपको, समझिएगा। क्या इसमें कोण कौन सा बराबर है, देखिए ए ई पी में ये नब्बे अंश मिला कि नहीं मिला, देखिए ये नब्बे अंश है ना, तो ये नब्बे अंश है, तो लिखेंगे क्या, कोण पी ई ए, कोण पी ई ए बराबर। अब बताइए बराबर कौन सा होगा ए डी बी में, ए डी बी में, तो ए बी तो नब्बे अंश है, तो ये क्या लिखेंगे कि ए डी बी कोण ए डी बी बराबर कितना, नब्बे अंश, बराबर कितना हो गया बच्चे, नब्बे अंश लिख देंगे, ठीक है। अब बताइए इस वाले त्रिभुज में ए डी बी और ए ई पी में यही तो कोण मिल रहा है बराबर। थोड़ा सा इसको हम लोग मिटा देते हैं, थोड़ा कम समझ में तब बाद में आएगा, अच्छे से देखिएगा। ये नब्बे अंश है, ये भी नब्बे अंश है, ठीक है, ये भी नब्बे अंश है दोनों, ये भी नब्बे अंश है, ये भी नब्बे अंश है, ठीक है। तो P E A, P E A ये नब्बे अंश मिला और A D B, A D B भी नब्बे अंश मिला, और एक कोण उभयनिष्ठ मिलेगा आपको बड़े वाले त्रिभुज में। देखिए इस वाले में यह और इस वाले में भी ये वाला, तो कोण कौन सा मिला, कोण ए। लिखेंगे, लिखेंगे क्या, लिखेंगे कोण ए बराबर कोण ए, ये क्या है, उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ। बताइए अब दो कोण मिल गया आपको ना, एंगल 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 से इस वाले त्रिभुज को क्या लिख देंगे, समरूप है, ठीक है। लिखेंगे क्या, त्रिभुज ए ई पी समरूप त्रिभुज ए डी बी, किसके क्राइटेरिया से, ए ए ए से, ठीक है, ए ए ए से हमने इसको सिद्ध करा दिया, ठीक है। इस वाले से ए ए से सिद्ध हो गया, इति सिद्धम लिख देंगे, ठीक है ना। अब लिखना क्या, अब आपका चौथा डी वाला है, इसको भी देख लीजिए आप लोग, डी वाला, डी वाला क्या है, पीडीसी समरूप बीईसी, तो फिर पुनः आपको लिखना है क्या, डी वाला लिखना है त्रिभुज पीडीसी, पीडीसी पीडीसी तथा सिद्ध करना है ना, इसको लिख लीजिए, सिद्ध करना है।
क्या? A B C, B E C, B E C, ये सिद्ध करना है। तो अब इसको हल करते हैं हम लोग, फिर पुनः लिखेंगे क्या कि पीडीसी लिखना है, त्रिभुज, त्रिभुज पीडीसी में, त्रिभुज पीडीसी में देखिएगा, लिखते हैं रेड से लिख देते हैं, त्रिभुज पीडीसी तथा त्रिभुज बीईसी में। अब देखिएगा पीडीसी कहाँ है, पीडीसी यह है पी और यह है डी और यह है सी, पीडीसी। तो पीडीसी में और देखिए बीईसी कहाँ है, बीईसी, बीईसी ये पूरा वाला, पीडीसी और बीईसी में ये भी उभयनिष्ठ मिल गया आपको, सी वाला, वैसे ही हल हो गया, जैसे सारे हल हो रहे हैं वैसे ये भी हल हो रहा है। तो यहाँ पे लिखना क्या है, पीडीसी में देखिए पीडीसी, पीडीसी में यह नब्बे अंश मिल गया आपको, कोण पीडीसी बराबर यही ना नब्बे अंश है बराबर। और देखिएगा बीईसी में, बीईसी में तो नब्बे अंश क्या मिला, ये वाला, तो कोण बीईसी, कोण बीईसी कहिए चाहे सीईबी कहिए, दोनों बातें की बीच वाला कोण बराबर होता है। तो ये कोण कितना हो गया बच्चे, नब्बे अंश हो गया। ये कोण कितना हो गया, नब्बे अंश। अब बताइए एक कोण उभयनिष्ठ मिलेगा आपको, कैसे मिलेगा, देखिएगा पीडीसी, पीडीसी में ये वाला कोणवा और बीईसी, बीईसी फिर पुनः ये वाला कोणवा, ये उभयनिष्ठ मिल गया ना। तो लिखना है क्या, कोण सी बराबर कोण सी उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, ठीक है, कोण। अब बताइए जब उभयनिष्ठ हो गया तो आपको पुनः फिर क्या लिख देना है, क्या त्रिभुज कौन सा सिद्ध करना था, यही वाला सिद्ध करना था, त्रिभुज पी डी सी समरूप है त्रिभुज बी ई सी के, वो भी कौन से क्राइटेरिया से, ए ए ए से। हमने क्या आपको बताया कि अगर दो एंगल बराबर मिल जाते हैं, अगर दो एंगल बराबर मिल जाते हैं तो वह त्रिभुज क्या हो जाता है, समरूप हो जाता है बच्चे। तो त्रिभुज समरूप हो जाएगा, तो दो एंगल बराबर हो गए तो तीसरा एंगल तो अपने आप बराबर हो जाएगा मेरे भाई, तो ये भी अपने आप बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे त्रिभुज पी डी सी समरूप है त्रिभुज बी ई सी से। क्या इतनी सी बात आप लोग को क्लियर हुई, क्या इतना आप लोग समझ पाए? थोड़ा सा जगह का अभाव था, इसी में हम लोग को चारों को सिद्ध करना था, हमने सिद्ध भी कर दिया। सारे क्राइटेरिया देख पा रहे होंगे आप लोग, किससे सिद्ध हुआ है, ए ए से, ये भी ए ए से सिद्ध हुआ है, ये भी ए ए से सिद्ध हुआ है, देखिए ये वाला, और यहाँ पर भी ए ए से सिद्ध हुआ है ये वाला, और यहाँ पर भी ए ए ए से सिद्ध हुआ है। तो आप लोग को देखकर सारी चीजों को करना है कि सिद्ध कैसे कैसे करना है, ठीक है। I hope कि आप लोग को सारी चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो जल्दी से इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक।
चलिएगा अब अगले क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। देखिएगा ये वाला, ये आखिरी क्वेश्चन है, I hope, मुझे लगता है कि आखिरी क्वेश्चन ही है। अच्छा एक और क्वेश्चन है, चलिए देख लेते हैं हम लोग। दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं, इसको भी हम लोग हल कर लेंगे और नेक्स्ट जो है अगला क्वेश्चन उसको अगले दिन हम लोग हल करेंगे, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर क्या बोला है कि समानता चतुर्भुज एबीसीडी, तो समानता चतुर्भुज है एक ठो, ठीक है, एबीसीडी, तो समानता चतुर्भुज ले लेते हैं, ये वाला बनाते हैं, ये इसको फ्रेम का नाम दे देते हैं क्या, ये, ठीक है, नाम देते हैं ए बी सी डी, ये नाम दे दिया मैंने। अब क्या बोला है, एडी पर स्थित, यानी इस पर स्थित है कोई भुजा, इस पर स्थित है, ए यहां से हम खींच देते हैं, ठीक है, स्थित एडी पर स्थित है, बढ़ाई गई भुजा, देखिए बढ़ाई गई भुजा एडी पर स्थित तथा बीई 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 सीडी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है, बीई सीडी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है। बीई देखिए जो बीई भुजा, ये वाली भुजा, ये ई है, ये कहाँ प्रतिच्छेद कर रही है, एफ पर प्रतिच्छेद कर रही है, यहां पर प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है। बात कुछ समझ में आ रही है कि नहीं? वो वहां पर प्रतिच्छेद कर रही है, यानी एफ पर प्रतिच्छेद कर रही है, यहाँ पर कर रही है, ठीक है, यहाँ पर कर रही है। तो इसको हम थोड़ा सा अच्छे से लिख देते हैं बच्चे, यहाँ पर एफ, एफ पर प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है। करा क्या प्रतिच्छेद करती है, दर्शाइए कि सिद्ध करना है, लिखना है क्या, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है क्या, त्रिभुज ए बी ई समरूप त्रिभुज C F B. A B E कहाँ है, देखिए ए ए बी ई, ये वाला देखिएगा, समझिएगा, ये वाला जहां पे हम ये इस वाले कलर से दिख रहे हैं, लिख रहे हैं, थोड़ा इसको देखिएगा, ए बी ई, ये वाला ए बी समरूप है किसके, सी एफ बी के। सी एफ बी हम दूसरे कलर से लिख देते हैं, सी देखिएगा सी एफ बी, यहाँ पे सी एफ बी। तो काफी इजी है, इसको भी देख लेते हैं हम लोग। अच्छा एक बात बताइए, एक बात मुझे बताइएगा आप लोग कि अगर देखिएगा कि इसमें देखा जाए तो यह कोण और यह कोण आपस में बराबर होगा कि नहीं, बताइए। यह वाला कोण और यह वाला कोण आपस में बराबर होगा। बात को समझिएगा, फिर से ध्यान देना है आपको। यह वाला कोण और यह वाला कोण आपस में बराबर होगा क्योंकि समांतर चतुर्भुज में आमने सामने के कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो लिखना है कोण ए बराबर कोण सी। तो पहले यहाँ पे ऐसे लिख लीजिए, ऐसे लिख लीजिए, फिर क्या करना है उसको लिखिए, त्रिभुज ए बी ई तथा त्रिभुज सी एफ बी में, ऐसे लिखना है। अब ध्यान दीजिएगा, लिखना क्या है कि कोण ए, कोण ए बराबर कोण सी, किसके लिखेंगे यहाँ पे, समांतर चतुर्भुज के आमने सामने कोण, सामने के कोण बराबर होते हैं। ठीक है भैया, आपने कह दिया कि बराबर होते हैं, हमने भी लिख दिया बराबर होते हैं। ठीक है, तो ये वाला कोण इस वाले ए बी ई के त्रिभुज और सी एफ बी का त्रिभुज में ये वाला कोण आपस में क्या हो गया, बराबर हो गया। ठीक है सर जी, आपने बता दिया, ये भी ठीक है। अच्छा एक बात बताइए कि अगर दो समांतर रेखा है, ठीक है, अगर दो समांतर रेखा है उसको एक तिर्यक रेखा काटती है तो उसके एकांतर कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। आप लोग क्लास नाइन्थ में पढ़े होंगे, ये वाला कोण और ये वाला कोण आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा बच्चे। तो ये वाला कोण देखिएगा, ये वाला कोण, ये कोण और ये कोण, देखिए इसको यदि हम लोग ढक दें, समझिएगा, ये वाला हम ढक दें, देखिए ये एक समांतर रेखा है, ये एक समांतर रेखा है, है ना, समांतर रेखा है ना। अगर इसको ढक दिया जाए तो बताइए ये वाला और ये वाला आपस में बराबर होगा कि नहीं, बताइए। ये वाला और ये वाला एकांतर कोण बन रहा है कि नहीं बन रहा है, बन रहा है ना। तो ये दोनों कोण आपस में बराबर हो जाएंगे। तो लिख देना है बच्चे कि क्या ए बी, ये बी है, ए बी ई, कोण ए बी ई बराबर है किस वाले से बच्चे, सी एफ बी के, सी एफ बी के, कोण सी एफ बी के। वो भी कौन से एंगल से, कौन से एंगल से, अभी मैंने बताया आपको, एकांतर कोण से। किस कोण से बच्चे, एकांतर कोण से। तो आप लोग को लिखना है क्या, एकांतर कोण से, एक आंतरिक कोण से बराबर हो गए। फिर आपको पता है कि अभी मैंने बताया क्या, जब दो कोण बराबर हो गए बच्चे, जब दो कोण बराबर हो गए तो तीसरा कोण अपने आप बराबर होना ही होना है, ठीक है। तो इसमें दो कोण, ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर हो गया, इस त्रिभुज में ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर हो गया, इस त्रिभुज में ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर, तो जो ये वाला एंगल है और ये वाला एंगल है, ये भी आपस में क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो हमको लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो क्या लिख देंगे, जो सिद्ध करना था, त्रिभुज ए बी ई समरूप है त्रिभुज किससे, सी एफ बी के, सी एफ बी के यह समरूप हो जाएगा। तो लिख देना है किसके एंगल से, ए ए ए से। कौन से क्राइटेरिया से बच्चे, कौन से समरूपता के नियम से, कौन सी कसौटी से, ए ए ए की कसौटी से यह हो गया। तो लिखना है क्या यहाँ पर, इति सिद्धम। बताइए कितना आसान है, आप लोग बड़े इजी तरीके से इसको समझ पा रहे होंगे, ठीक है। समझ में आया कि नहीं बताइए, समझ में आया कि नहीं? तो जल्दी से इसको नोट करिए। आखिरी क्वेश्चन बचा हुआ है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक। जल्दी से नोट करिए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये वाला है बच्चे। देखिएगा, दी गई आकृति में A B C A M P दो समकोण त्रिभुज है। क्या बोला है, ए बी सी, ये वाला ए बी सी, ठीक है, ए बी सी और ए एम पी, ये दोनों क्या है, समकोण त्रिभुज है। कैसा है बच्चे, समकोण त्रिभुज है। यहाँ पे नब्बे नब्बे अंश का कोण बना हुआ है, ठीक है, नब्बे अंश का और नब्बे अंश का कोण बना हुआ है, ठीक है, समकोण त्रिभुज है, जिनके कोण बी और एम समकोण है। यहाँ पे बोल भी दिया है, ये कोण बी और कोण एम क्या है, समकोण है। तो समकोण मैंने बना लिया बच्चे। अब यहाँ पे सिद्ध करना है क्या, लिखना है क्या, लिखना है हम लोग को, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। तो क्या सिद्ध करना है, त्रिभुज ए बी ई समरूप त्रिभुज सी एफ बी, ये सिद्ध करना है। तो लिखना है फिर पुनः जिस त्रिभुज को आपको सिद्ध करना है उसी त्रिभुज में आप लोग को देखना है, ठीक है। तो लिखना है कि आपको त्रिभुज, त्रिभुज ए बी ई तथा त्रिभुज सी एफ बी में, इन दोनों त्रिभुज में देखना है आपको। तो देख लेते हैं हम लोग। देखिए <coughs> ए बी ई में, ए बी कहाँ गया, ए बी ई नहीं है, ए बी ई, इसमें ई कहाँ से आ गया, सी होगा ना मेरे भाई, सी पिछला वाला हो गया क्या? देखिए रुकिए रुकिए एक मिनट एक मिनट रुकिए एक मिनट, यहाँ पर देखिए गलत हो गया है, सिद्ध करना है कुछ और और लिख रहे हैं कुछ और हम लोग। यहाँ पे लिख मिस्टेक हो गया है क्योंकि हम ही को टाइपिंग करना होता है बच्चे, तो मिस्टेक हो गया है। तो लिखना है क्या, त्रिभुज एबीसी, एबीसी, इसको हटाया जाए कैसे, हट गया है ना। चलिए अब हम लोग को सिद्ध क्या करना है इसको लिख लेते हैं। देखिएगा एबीसी, एबीसी समरूप है त्रिभुज एएमपी, एएमपी, यहाँ पे लिखना है एएमपी, ये हम लोग को सिद्ध करना है समरूप है, ठीक है, यही सिद्ध करना है एएमपी। चलिए अब हम लोग सिद्ध करते हैं ये वाला सही है कि नहीं, थोड़ा मिला लीजिएगा आप लोग, ये वाला सही है कि नहीं, ये वाला सही है कि नहीं, ए सी सी ए बटा पी ए बराबर बी सी बटा एम पी। चलिए ये सही है। अब हम लोग देख लेते हैं, फिर लिखना है क्या, सिद्ध करना है तो लिखना है क्या, यहाँ पे त्रिभुज रहेगा, सिद्ध करना है ए बी सी समरूप त्रिभुज ए एम पी, ठीक है। चलिए सिद्ध करते हैं। अब यहाँ लिखना है, में लिखना है, यहाँ पे लिखना है त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज ए एम पी में। देखिए बच्चे काफी इजी है, सेम वैसे ही करना है जो पिछला वाला आप किए थे। ए बी सी में एक कोण ये मिला आपको, बताइए यह कोण मिला नब्बे अंश। चलिए इसको हमने लिख लिया कोण सी बी ए या ए बी सी नब्बे अंश, ए बी सी बराबर, और क्या है, और क्या है बराबर इसके, इस वाले में देखिए A M P, A M P भी नब्बे अंश है, कोण ए एम पी बराबर नब्बे अंश। इस वाले को, इस वाले त्रिभुज में बड़े वाले में और छोटे वाले में क्या क्या मिला आपको, नब्बे नब्बे अंश मिल गया, इसको मैंने लिख लिया। चलिए अब बताइए इसमें उभयनिष्ठ क्या है। इस वाले त्रिभुज में देखिए ये वाला कोण, और इस वाले त्रिभुज में देखिए बड़ा वाले त्रिभुज में देखिए फिर पुनः यही वाला कोण, दोनों त्रिभुज में यही वाला कोण है, तो लिख देंगे कोण ए बराबर कोण ए, कौन से, उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ है। बताइए समझ में आया कि नहीं, ये उभयनिष्ठ है। जब ये उभयनिष्ठ है बच्चे तो आपको दो कोण मिल गया, क्या मिल गया, देखिए एंगल एंगल, तो तीसरा कोण जो होगा अपने आप ये वाला कोण बच्चे और ये वाला कोण अपने आप क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो हमको उसको लिखना नहीं है, छोड़ दीजिए, जान दीजिए। तो दो कोण मिल गया ना, तीसरा कोण अपने आप बराबर हो जाएगा। तो लिखना है क्या, त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज ए एम पी के, वो भी कौन से नियम से, एंगल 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 से। अगर डबल ए भी लिख देते हैं तब भी आपका गलत होने वाला नहीं है। अब बताइए जब ये हो गया सिद्ध तो यहाँ पे लिख देना इति सिद्धम। लेकिन एक ठो और सिद्ध करना है आप लोग को, एक ठो और सिद्ध करना है क्या, देखिएगा यहाँ पर हम लोग सिद्ध करते हैं, ठीक है। लिखना है क्या, बी वाला क्या है, सी ए बटा पी ए बराबर बी सी बटा एम पी। अच्छा बताइए तभी संभव हो सकता है जब कोई सिद्ध किया हुआ हो, तो हमने सिद्ध क्या किया था, लिखेंगे क्या, त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज ए एम पी, लिखेंगे कोष्टक में सिद्ध हुआ है, सिद्ध हुआ है, लिख लेंगे सिद्ध हुआ है, ठीक है। अब देखिएगा मजे की बात है कि अब हम लोग को भुजा को समानुपाती बनाना है। भुजा को समानुपाती बनाना तो कैसे बनाएंगे, देखिएगा ए बी इसकी भुजा यहाँ पे ए एम, ए एम बराबर बी सी यहाँ पर एम पी बराबर ए सी बराबर ए पी, हुआ कि नहीं हुआ। अब आपको जो भुजा चाहिए वो भुजा ले लीजिए, तो ए सी चाहिए तो यहाँ पे ए सी या सी ए बातें की, तो सी ए को मैंने ले लिया यहाँ पर, सी ए बटा ए पी या पी ए कर लीजिए, सी ए बटा पी ए कर लीजिए बराबर। आपको बी सी चाहिए तो बी सी उठा लीजिए, बी सी बटा एम पी। बताइए सिद्ध हुआ कि नहीं हुआ। अगर आप इस प्रकार से किए हैं, अगर कोई त्रिभुज समरूप है बच्चे तो उसकी भुजाएं क्या होंगी, समानुपाती होंगी ही होंगी। तो यह त्रिभुज समरूप था तो यह भुजा समानुपाती होगी। तो लिखना है क्या, यदि कोई त्रिभुज समरूप है तो भुजाएं समानुपाती होंगी होंगी। तो इस प्रकार से हमने इसको भी सिद्ध कर दिया क्या, सी ए बटा पी ए बराबर बी सी बटा एम पी, ये सिद्ध हुआ। इति सिद्धम लिख देंगे बच्चे, इति सिद्धम, ठीक है, ये सिद्ध हो गया। तो आज का ये आखिरी क्वेश्चन था बच्चे। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग को सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप समझ में आई होंगी। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा है तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमें मोटिवेशन प्राप्त हो और भी आपके सामने हम वीडियो लाते रहें। और ध्यान देना है बच्चे कि आप लोग का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, तो इसमें आप लोग को दिलो जान से पढ़ाई करनी है और आपको 95% प्लस लाना है आपको, ठीक है। तो यदि आप कड़ी मेहनत करते हैं तो 100% है कि आप लोग अपने मार्क्स बेहतर बना पाएंगे। ठीक है, तो इसी के साथ हम अपने, अ, क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।